गाजा में हमास के साथ युद्ध में इसराइल को जटके पर जटके लग रहे हैं एक तरफ गाजा की एक सुरंग में छे इसराइली बंदकों के शव मिलने से पूरे इसराइल में आक्रोश पैदा हो गया है वहीं दूसरी तरफ उत्री बॉर्डर पर हिजबुला इस जंग में आग में घी डालने का काम कर रहा है हिजबुला के ड्रोण, रॉकेट और मिसाइले इसराइली सेना को रह रह कर दहला रहे हैं यहां तक कि आईडियफ की तरफ से पलटवार करने के बावजूद हिजबुला और ज्यादा आक्रामक हो चुका है और अब इस पूरी जंग का रुख बदलता हुआ दिख रहा है उसकी सबसे बड़ी वज़ा है हिजबुला के हवाई हमले जो पूरे उत्री इसराइल से लेकर अन्य इलाकों के लिए एक बड़ा खत्रा बन गए है बीते दिनों में हिजबुला ने ड्रोन हमलों के मामले में महारत हासल की है जिसका तोड आईडियफ के पास भी नहीं है और खुद इसराइली मीडिया भी इस बात को बहुँ भी समझ रहा है दरसल इसराइल के चैनल 12 ने अपनी एक रिपोर्ट में कहा कि हिजबुला का एयर डिफेंस सिस्टम इसराइल के एयर डिफेंस सिस्टम पर हावी होता हुआ दिख रहा है चैनल का कहना है कि इसराइली एयर फोर्स के अधिकारियों को हिजबुल्ला की हवा में बढ़ती ताकत से पैदा हो रहे बड़े खत्रे का एहसास हो चुका है क्योंकि हिजबुल्ला इरान से एर डिफेंस सिस्टम लेने में काम्याब रहा है साथ ही उसके पास अब कंधे पर रखकर चलाई जाने वाली हैवी मिसाइल और उसके प्लेट फॉर्म मौझूद है जो लेबनान के आस्मान में इसराइली जेट्स को गिरा सकते है इसकी वज़ा से इसराइली एर फोर्स की लेबनान के भीतर हवा में ताकत कम हो सकती है चैनल 12 का कहना है कि मौझूदा और पिछले 11 महिनों में हिज़बुल्ला की ये उपलब भी बताती है कि कैसे उसने इसराइल के 5 बड़े 450 हर्मीज और 900 हर्मीज ड्रोन को मार गिराया है हाला की चैनल 12 का कहना है कि उसकी शुरुवात आज से करीब 5 साल पहले ही हो गई थी जब हिज़बुल्ला ने लेबनान में इसराइली जेट्स के लिए रेडार लॉक करना शुरू कर दिया था 2019 में IDF के एक ड्रोन से दागी गई मिसाइल को हिज़बुल्ला ने डिटेक्ट कर लिया था इसके अलावा 2020 और 2021 में हिज़बुल्ला ने ऐसी कई मिसाइलों को डिटेक्ट किया था हाला कि हिज़बुल्ला के पास इस तरह की इंटरसेप्टर मिसाइले कहा से आई ये भी बड़ा सवाल है लेकिन चैनल 12 का कहना है कि हिज़बुल्ला के पास ये मिसाइले सीरिया होते हुए समुद्र के रास्ते पहुची है यहां तक कि इन मिसाइलों की डिलिवरी में रूस के बड़े अधिकारियों का भी हाथ हो सकता है इसके अलावा इन हत्यारों को चलाने की ट्रेनिंग हिजबुल्ला को इरान की कुझ फोर्स से मिलती है जिन्हें सीरिया और इरान में ट्रेन किया गया है और इससे भी ज्यादा बड़ी बात ये है कि लेबनान में हत्यारों का जखीरा इखटा करने के पीछे सीधे सीधे इरान का हाथ है यहां तक कि वो गाजा में हमास को भी हत्यारों की सप्लाई कर रहा है जिससे हमास के लड़ाके अभी तक मैदान में डटे हुए है और यही वज़ा है कि गाजा से ज्यादा अब लेबनान बॉर्डर इसराइल के लिए एक बड़ा खत्रा बन चुका है प्रफटब थाट लेघ्ग सकाया भाल से ज्यादार है